यूपी के अमरोहा जिले में पढ़ने वाली हजरत शाह विलायत दर्गा की एक अलग ही पहटान है यह दर्गा दादा शाह विलायत के नाम से भी मशुर है शाह विलायत की पीडी होने के कारण अमरोहा के लोग उन्हें दादा शाह विलायत के नाम से जानते है इस दरगा को यहां पर मौझूद बिच्छूओं की वज़े से भी जाना जाता है लेकिन चौकाने वाली बात तो यह है कि इतने सारे बिच्छू होने के बावजूद भी यह किसी दर्शनार्थी को नहीं काटते यहां के लोगों का मानना है कि यह बिच्छू इतने जहरी ले होते है कि इनके काटने से किसी की जान तक जा सकती है बिच्छूओं के इस तरह के आचरन के पीछे के वज़े केवल मात्र शाहर विलायत का चमतकार ही माना जाता है मज़े की बाद तो ये भी है कि यहां आने माले दर्शनारती इन बिच्चुओं को संभालने के साथ ही दादा शाह विलायत की मनजूरी से उन्हें अपने साथ ले भी जा सकता है बिच्छूओं को ले जाने के बाद उनकी वापसी की एक दिन न धारत की जाती है जिस दिन उन्हें वापस यहां लाकर छोड़ना पड़ता है लोगों के बीच मायता यह है कि यदि ले जाए गए बिच्छू को तईतिति के दिन वापस नहीं छोड़ा गया तो यह उन्हें काट भी सकते है